Hey there, press the bell icon and never miss a video on cybersecurity and technology.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंश और आप देख रहे हैं Bitten Tech YouTube channel. तो इस वीडियो से हम networking का कोर्स स्टार्ट करने वाले हैं। जैसा कि आप जानते हैं, अगर आप इस चीज़ से फैमिलियर हैं तभी भी मैं आपको बता देना चाहता हूं कि एथिकल हैकिंग की फील्ड में या फिर साइबर सिक्योरिटी की फील्ड में कहीं भी आप जाओगे तो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो होता है आपको सीखना वो है networking, कि इंटरनेट कैसे काम करता है, कैसे वेबसाइट्स मतलब क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर क्या होता है, डेटा कैसे ट्रांसफ़र होती है। क्योंकि जब आप हैकिंग करते हो, जब आप सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हो तो डेटा कैसे ट्रैवल होती है, तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है डेटा कैसे ट्रैवल हो रही है, डेटा कैसे रिसीव हो रही है और कैसे सेंड हो रही है। network सिक्योरिटी में भी या वेबसाइट सिक्योरिटी में भी, सिस्टम सिक्योरिटी में भी कैसे आप लिसनर सेट करते हो, कैसे डेटा पैकेट्स को आप फ्रेम करते हो, क्या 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 हेडर्स लगाते हो, कौन कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ करते हो, ये सब कुछ मिलाकर बनता है networking. और ये बहुत बड़ा फील्ड है, मैं आपको बता दूँ, पूरी की पूरी अपनी एक स्टडी है इस फील्ड में, ब्रांचेज हैं। तो अगर आपको networking नहीं आती है और आपको बेसिक से networking सीखनी है, नेटवर्क्स के बारे में जानना है, तो आप सही जगह पर आए हैं। मैं स्टार्ट करने वाला हूं बेसिक networking का कोर्स, और ये कोर्स हालांकि मैं एकदम बेसिक से स्टार्ट करूंगा, सब कुछ बताऊंगा एकदम स्टार्ट से, लेकिन मैं इसको थोड़ा डेडिकेट करने वाला हूं सिस्को की तरफ। जो लोग सिस्को की तैयारी कर रहे हैं, network एसोसिएट या network प्रोफेशनल की, तो मैं वहाँ तक भी ले जाऊँगा इस कोर्स को। मतलब मैं पूरा नहीं बताने वाला हूँ, पूरा मैं नहीं बता सकता, लेकिन जो बेसिक्स उसके लिए आपको क्लियर होने चाहिए वो मैं आपको यहाँ पर सिखाने वाला हूँ, और इसको network सिक्योरिटी तक भी मैं ले जाऊँगा। तो ये मेरी पहली वीडियो है, मैं इसमें बहुत ही ज़्यादा बेसिक में स्टार्ट करने वाला हूँ, क्योंकि साइबर सिक्योरिटी ओरिएंटेड चैनल है, तो मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ कि आपको बहुत कुछ आता है इस फील्ड में। नहीं भी आता तो चिंता मत कीजिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो प्लीज़ अगर आपको आता भी है तो प्लीज़ इसको स्किप मत कीजिए, पहला वीडियो है, हो सकता है कुछ कुछ मैं ऐसा बताऊं जो आपको ना पता हो, तो प्लीज़ देखते रहिए। तो आइए शुरू करते हैं networking. तो कोई भी टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हम उसके टर्म को समझते हैं कि वो एक्चुअली में है क्या। मतलब मैं यहाँ पर अगर बोल रहा हूँ कि networking सिखाने वाला हूँ, तो networking क्या होती है? networking से जो शब्द, ये तो डिराइव्ड शब्द है, networking डिराइव हुआ है network से, मतलब network अब क्या होता है हम वो समझते हैं। तो कोई भी चीज़ समझाने से पहले मुझे एनालॉगी देना अच्छा लगता है। तो अब आप इसको ऐसे समझिए कि हम इंसान हैं, हम इंसानों में कैसे हम कम्युनिकेट करते हैं। मतलब मैं मान लूँ अगर सिर्फ मुझे खुद से मतलब है तो मुझे किसी network की ज़रूरत नहीं है। network से मेरा मतलब ये है कि हम किसी और से इंटरेक्ट करते हैं, चाहे वो कैसे भी हो, चाहे आप दूसरे इंसान को देख रहे हो, चाहे आप उससे छू रहे हो, चाहे आप उसके आगे कुछ और कर रहे हो, वो सब चीज़ आती है networking पे। कोई भी किसी भी तरीके से आप किसी और इंसान से, किसी और एंटिटी से या किसी और ऑब्जेक्ट से इंटरेक्ट कर रहे हो, उसको हम बोलते हैं networking. networking से मतलब है कि आप कोई दो चीज़ों को या उससे ज़्यादा चीज़ों को एक साथ अगर कलेक्टिवली कंसिडर करते हैं या कनेक्ट करते हैं या उसको इंटरेक्ट करवाते हैं, किसी भी तरीके से उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, तो हम उसको network बोलेंगे। मल्टीपल कंप्यूटर्स को एक साथ जोड़ दूं, मतलब मिनिमम केस में मैं दो कंप्यूटर्स को एक साथ जोड़ दूं किसी भी मीडियम से, चाहे वो वायर्ड हो या वायरलेस हो। वायर्ड वायरलेस का एनालॉगी मैंने दिया। वायर्ड मतलब चाहे आप उसे छू रहे हो, मतलब अगर वायरलेस होगा सिर्फ उसे देख रहे हो, इस टाइप का मैंने बता दिया। तो computer network में ये चीज़ होती है, मिनिमम दो कंप्यूटर्स को आप कनेक्ट करोगे तो वो एक network बन जाएगा। इसी तरीके से general definition, a collection of computing devices. इसका मतलब ये कि सिर्फ कंप्यूटर नहीं, सिर्फ मोबाइल नहीं, सिर्फ टैबलेट नहीं, सिर्फ लैपटॉप नहीं, मैं कोई भी ऐसी चीज़ को कनेक्ट कर सकता हूँ जो मैं चाहूँ, जो ये कैपेबिलिटी रखता हो कि वो कनेक्ट हो सकता है, उसके पास एक ऐसा अडेप्टर हो जिससे मैं उसे कनेक्ट कर सकूं किसी और के साथ। ठीक है, तो इसका मतलब होता है network. तो ये है सिंपल networking. अब उसके बाद हम बात करते हैं कि जो टर्म्स यूज़ होते हैं networking के अंदर उसका क्या मीनिंग है। तो networking में जो चीज़ हम कनेक्ट कर रहे हैं उसको हम बोलते हैं डिवाइस। अब यहाँ पर हम टेक्निकली बात करें तो उसको डिवाइस नहीं बोला जाता है, उसको मोस्ट कॉमनली बोला जाता है होस्ट या नोड। अब नोड हो सकता है कंप्यूटर हो, मोबाइल हो, लैपटॉप हो, जो भी चीज़ एक network में एक एंटिटी की तरह काम कर रही है उसको हम नोड बोलते हैं। अब यहाँ पर नोड का मतलब आप ये भी बोल सकते हो कि जहाँ पर जाकर एक डेटा का पैकेट रुकता है, मतलब आप अगर अपने ब्रॉडबैंड से कनेक्टेड हो तो आपका एक लैपटॉप होगा, आप उससे कैसे भी कनेक्ट हो सकते हो, तो आपका लैपटॉप एक नोड बन गया। जो भी network पे कंप्यूटर्स होंगे, डिवाइसेस होंगे, उन सबको हम नोड्स बोलते हैं या होस्ट बोलते हैं। तो टेक्निकली हम उसको नोड या होस्ट ही बोलेंगे। तो डेटा ट्रांसफ़र रेट की हम बात करते हैं तो ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है किसी भी network में। हम अगर कोई network इस्टेब्लिश करते हैं तो हमारे पास सबसे मेन ऑब्जेक्टिव यही होता है कि डेटा का ट्रांसफ़र रेट मैक्सिमम होना चाहिए, और इसका इशू बहुत आता है नेटवर्क्स में। तो इसके ऊपर अभी भी रिसर्च चल रही है कि हम ट्रांसफ़र रेट को कैसे इम्प्रूव करें, कैसे इंक्रीज़ करें और कम से कम जो बैंडविड्थ होती है हमको सबसे ज़्यादा से ज़्यादा हमारी यूटिलाइज हो और ट्रांसफ़र रेट सबसे ज़्यादा यूज़ हो। तो networking में हम मेनली दो मॉडल्स के बारे में पढ़ते हैं। पहला है पीयर टू पीयर मॉडल, दूसरा है क्लाइंट सर्वर मॉडल। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो है क्लाइंट सर्वर मॉडल, जो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि हम क्लाइंट किसको बोल रहे हैं, हम सर्वर किसको बोल रहे हैं। तो क्लाइंट मतलब मैं मान लीजिए अपने लैपटॉप पर बैठा हूँ यहाँ पर और मुझे google.com पर रिक्वेस्ट करनी है। google.com मेरे network में है, मुझे उसे रिक्वेस्ट करनी है। अब हो सकता है कि वो किसी और सबनेट में हो, हो सकता है कि वो कहीं और हो दुनिया में, मैं वहाँ तक पहुँच पा रहा हूँ मतलब वो मेरे network में है।
अब हो सकता है वो मुझसे डायरेक्टली कनेक्टेड हो या ना कनेक्टेड हो, उससे मुझे अभी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो यहाँ पर मैं अगर कुछ रिक्वेस्ट करूँगा, मतलब मुझे कुछ चाहिए गूगल से, तो मैं यहाँ पर क्लाइंट हूँ। क्लाइंट रिक्वेस्ट करता है कोई भी डेटा को सर्वर से और सर्वर उसकी करस्पॉन्डिंग रिस्पॉन्स क्लाइंट को वापस भेजता है। अब सर्वर का मतलब यही होता है कि वो कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहा है। यहाँ पर हम वेब सर्वर्स क्यों लेते हैं, यहाँ पर हम वेब होस्टिंग क्यों लेते हैं? मुझे अपनी वेबसाइट अपलोड करनी है ताकि वो लोगों तक विजिबल हो, लोगों तक पहुँच सके, उसको कोई सर्विस प्रोवाइड कर सके। तो यहाँ पर सर्वर बहुत सारे होते हैं, बहुत दुनिया भर में फैले हुए हैं, बड़े बड़े डेटा सेंटर्स में लगे हुए हैं। तो सर्वर्स का काम होता है क्लाइंट की रिक्वेस्ट को फुलफिल करना। क्लाइंट मतलब एक नया यूज़र होता है, मतलब आप मोबाइल यूज़ करो चाहे आप लैपटॉप यूज़ करो, कहीं भी गूगल में आप सर्च करते हो, कुछ भी सर्च करते हो, तो सर्वर का जो रिस्पॉन्स आता है वो होता है आपका networking का मॉडल, मतलब बेसिक जो यूज़ हो रहा है हमारे पास। कोई एक इंसान है या फिर डिवाइस है, उसको कोई डेटा चाहिए किसी और डिवाइस से, तो वो उस डेटा को रिक्वेस्ट करता है और जो वो डेटा रिसीव करने वाला उसको अगर कोई डेटा वापस करेगा तो वो होता है सर्वर। तो क्लाइंट और सर्वर ये मॉडल है, हमें पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और इसके आगे हम आते हैं networking के जो टर्म्स, हम लोग जिस टाइप के सर्वर्स यूज़ करते हैं। तो हमारे पास networking में दो मेन टाइप के सर्वर्स होते हैं, जो होते हैं फाइल सर्वर और वेब सर्वर। फाइल सर्वर का मतलब ये कि कोई एक कॉर्पोरेट network है, मान लीजिए आपके कॉलेज में कोई network है, तो उन networks का एक हब है, एक सर्वर है, उसमें एक सर्वर लगा है और बहुत सारे कंप्यूटर्स उससे कनेक्टेड हैं। अब मान लीजिए कि बहुत सारी फाइल्स हैं मेरे पास और उन सारी फाइल्स को मुझे सब कंप्यूटर्स में शेयर करना है, मुझे एक शेयर्ड टाइप का इन्वायरमेंट बनाना है। मेरे पास बहुत बड़ी बड़ी फाइल्स है, जीबीज़ में है, तो मैं हर एक को अगर उसके रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसको फाइल दूंगा तो मुझे बहुत टाइम लगेगा। अब अगर कंप्यूटर ए ने मुझे वो फाइल रिक्वेस्ट की तो मैं उसको दूंगा, फिर बी ने की तो उसको अलग से दूंगा। इससे अच्छा कि मैं उसको एक डेडिकेटेड जगह पर मैं उसको अपलोड कर दूं और वहाँ से सब लोग उसे एक्सेस कर पाएँ। तो यहाँ पर फाइल्स की हम बात करते हैं तो मल्टीपल यूज़र्स में उनको उसको शेयर करने के लिए मुझे उसे एक अच्छी और इंडिविजुअल जगह पर रखना पड़ेगा जो सिर्फ उसी के लिए हो। तो हम फाइल्स जहाँ पर यूज़ करते हैं उसे शेयर करने के लिए उसको हम बोलते हैं फाइल सर्वर। वो फाइल्स प्रोवाइड करता है मल्टीपल यूज़र्स को जो उसके network में कनेक्टेड हैं। अब फाइल्स किसी भी टाइप की हो सकती है, video, audio, document, zip, archive, मतलब कुछ भी फाइल आप सोच सकते हो, तो वो सब की सब फाइल्स स्टोर होती हैं सर्वर पे। दूसरे टाइप का सर्वर है वेब सर्वर। अब वेब सर्वर अलग इसलिए है कि वो HTTP request को हैंडल करता है। मतलब हम कोई वेब पेज बना रहे हैं, मान लीजिए मैं कोई वेबसाइट बना रहा हूँ, तो उसको अगर मैं वेब सर्वर पर अपलोड करता हूँ तब वो वेबसाइट खुलेगी।
फाइल सर्वर और वेब सर्वर में डिफरेंस ये है कि जो फाइल सर्वर है वो रॉ फाइल को सर्व करता है और वेब सर्वर जो है हमारे वेब पेजेस को सर्व करता है। वेब पेजेस बने हैं हमारे HTML में, तो वो एक प्रोग्रामिंग की गई है जो हमने हाई लेवल में की हुई है, तो उसको हम वेब पेज के फॉर्म में स्टोर कर रहे हैं वेब सर्वर पर, और एक अलग टाइप का प्रोटोकॉल यूज़ कर रहे हैं हम जो फाइल सर्वर में यूज़ नहीं होता है। फाइल सर्वर में हमारा FTP use होता है, वेब सर्वर में HTTP use होता है, तो दोनों अलग टाइप की डेटा को स्टोर करते हैं। यहाँ पर वेब सर्वर में मुझे ये नहीं चाहिए कि HTML file मेरे पास आए, मुझे डाउनलोड हो जाए, मुझे वेब पेज एक रेंडर करना है, तो रेंडर करने के लिए वेब सर्वर यूज़ होगा। तो ये डिफरेंस है फाइल सर्वर और वेब सर्वर में। अब आते हैं टाइप्स ऑफ networks. कितने टाइप के networks होते हैं हमारे पास जो मेनली हम क्लासीफाई करते हैं। अब यहाँ पर क्लासिफिकेशन हुआ है on the basis of area, मतलब कितने एरिया में हम लोग network बना रहे हैं, कितना बड़ा network बना रहे हैं। तो यहाँ पर लोकल एरिया network जो सबसे इंपॉर्टेंट है तीनों क्लासिफिकेशन में, वो लैन होता है। तो लैन का मतलब ये कि हम एक घर के अंदर या एक ग्रुप ऑफ घर के अंदर, हो सकता है वो 100 स्क्वायर मीटर एरिया में हो या उससे ज़्यादा हो, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन एक कॉरपोरेट network के अंदर, अगर एक बिल्डिंग के अंदर, अगर एक एंटरप्राइज के अंदर हम लोग अगर कोई network सेटअप कर रहे हैं तो उसको हम लोकल एरिया network बोलते हैं, जिसको हम इंट्रानेट भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर कोई एक पर्टिकुलर प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कोई network बना हुआ है, जैसे कि आपके कॉलेज के अंदर बना है या कोई बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बना हुआ है, उसका एक पब्लिक network नहीं है, उसका एक प्राइवेट network है जिसको सिर्फ उसके कंप्यूटर्स जो कंपनी के अंदर लगे हुए हैं सिर्फ उसे ही एक्सेस कर सकते हैं सर्वर पे। तो यहाँ पर एक डेडिकेटेड एनवायरनमेंट है सिर्फ उस कॉर्पोरेट के लिए जो उसे यूज़ कर रहा है, बाहर का कोई उसे एक्सेस नहीं कर सकता बाहर से। तो जो आप घर में यूज़ करते हो ब्रॉडबैंड या जो वाईफाई आप जिसको बोलते हो, वो आपका लोकल एरिया network ही है, चाहे वो वायर्ड हो चाहे वो वायरलेस हो। वायरलेस के केस में हम उसको WLAN बोलते हैं। तो यहाँ पर आपके घर में जितने मोबाइल्स हैं, लैपटॉप्स हैं या प्रिंटर्स भी हो सकता है अगर आप वो वायरलेस सपोर्ट करता होगा तो, या फिर डेस्कटॉप है, जो भी चीज़ वायरलेसली कनेक्ट हो सकती है या वायर्ड कनेक्ट हो सकती है network से, वो जो आपके घर में है वो सब कुछ लैन से कनेक्टेड होता है। तो ये होता है लैन। अब लैन के अंदर भी बहुत सारी topologies यूज़ होती हैं। topologies का मतलब आप समझ लीजिए कि मैं लैन में बहुत सारे डिवाइसेस को, बहुत सारे नोड्स को किस ऑर्डर में या किस तरीके से, किस पैटर्न से उनको कनेक्ट करता हूँ। यहाँ पर तीन मेन topologies हम पढ़ने वाले हैं। टोपोलॉजी का मतलब यही है कि मैं किस पैटर्न में उनको अरेंज कर रहा हूँ या कनेक्ट कर रहा हूँ। रिंग टोपोलॉजी का मतलब यह है कि मैं सर्कुलर फॉर्म में सारे के सारे नोड्स को कनेक्ट करूँगा। सर्कुलर फॉर्म मतलब, तो इन तरीकों से हम किसी भी network में नोड्स को कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर रिंग टोपोलॉजी जो है वो सर्कुलर वे में मैं एक कंप्यूटर को दूसरे से, दूसरे को तीसरे से, इस तरीके से मैं कनेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पर हर एक टोपोलॉजी का अपना अपना एडवांटेज और डिसएडवांटेज होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि रिंग टोपोलॉजी में मैं दो कंप्यूटर्स को एक साथ कनेक्ट कर रहा हूँ, फिर जो दूसरा वाला है उसको तीसरे से कर रहा हूँ।
यहाँ पर अगर कोई एक लिंक टूट जाता है, मान लीजिए फर्स्ट का सेकंड से लिंक टूट जाता है, तो जो डेटा का ट्रांसफ़र होगा वो उल्टे तरफ से होना पड़ेगा, क्योंकि 1 और 2 के बीच में डायरेक्ट कनेक्शन रहा ही नहीं। तो उल्टे तरफ से हमको अगर जाना है तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा उसमें, क्योंकि पाथ हमारा बढ़ गया, पूरा उल्टा हो गया पाथ। और अगर जो दूसरे की बात करते हैं स्टार टोपोलॉजी, जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ होती है आज की दुनिया में, हर एक कंप्यूटर की डेडिकेटेड लाइन होगी एक सर्वर के साथ, मतलब सर्वर कनेक्टेड है हर किसी कंप्यूटर से। उसको हम सर्वर नहीं, उसको हम आजकल स्विच बोलते हैं, स्विच यूज़ कर सकते हैं हम, या फिर राउटर के साथ इनबिल्ट स्विचेस आते हैं, हम वो यूज़ करते हैं। तो स्टार टोपोलॉजी में फ़ायदा ये है कि हर किसी की डेडिकेटेड लाइन होती है, तो डेटा अगर चाहिए आपको तो आपको अपनी ही लाइन से भेजनी पड़ेगी, और आपको अगर कम्युनिकेट करना है किसी और कंप्यूटर से तो आपको राउटर के थ्रू या स्विच के थ्रू करना पड़ेगा। तो स्टार टोपोलॉजी मोस्ट कॉमनली आपके घर में भी यूज़ होती है, कॉर्पोरेट नेटवर्क्स में भी यूज़ होती है, जहाँ पर बड़े बड़े लैब्स होते हैं वहाँ पर यूज़ होती है, स्विचेस वगैरह लगे होते हैं वहाँ पर। तो जो सेंट्रल नोड होता है जिससे सारे नोड कनेक्टेड हैं, वही रिस्पॉन्सिबल होता है डेटा को ट्रांसफ़र करने के लिए, कौन सी डेटा कहाँ जानी चाहिए, कौन सी डेटा कहाँ से आई है, ये सब कुछ इंश्योर करता है स्टार टोपोलॉजी में सेंट्रल नोड। तो सेंट्रल नोड का बहुत इंपॉर्टेंस होता है यहाँ पर, वही होता है करता धरता एक network के अंदर। तो यहाँ पर जो तीसरा आ जाता है बस टोपोलॉजी। यहाँ पर बस टोपोलॉजी में एक अलग से लाइन होती है, बहुत लंबी लाइन होती है, और उसी लाइन से सारे के सारे हमारे नोड्स कनेक्टेड होते हैं। तो इसका सिंपल सा डिसएडवांटेज ये है कि अगर वो सेंट्रल लाइन ख़राब हो गई तो सारे के सारे कंप्यूटर्स डिस्कनेक्ट हो जाएंगे, पूरा network फेल हो जाएगा, क्योंकि सब कुछ उसी सेंट्रल लाइन से कनेक्टेड है। यहाँ पर अगर स्टार टोपोलॉजी की बात करें तो कोई एक लाइन अगर फेल होती है तो बाकी का network वैसे ही काम करेगा। तो ये एडवांटेज है स्टार का बस से। तो तीनों के अपने डिसएडवांटेजेस एडवांटेजेस हैं, आप खुद इससे डिराइव कर सकते हैं। मैं डिटेल में नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी और इतना बेसिक कोई नहीं बताना चाहता। और यहाँ पर हम दूसरे की बात करते हैं वाइड एरिया network, जिसको हम लोग मोस्ट कॉमनली बोलते हैं इंटरनेट, इंटरनेशनल network. तो इंटरनेट एक ऐसा network है जिसको बहुत सारे वाइड एरिया नेटवर्क्स जोड़कर बनाया गया है। वाइड एरिया network मतलब कोई बहुत बड़ा ज्योग्राफिकल एरिया होता है, मतलब हो सकता है कोई एक कंट्री हो, सेट ऑफ कंट्रीज हो या एक कॉन्टिनेंट हो, तो दुनिया भर में जितने भी वाइड एरिया नेटवर्क्स हैं उन सबको अगर जोड़ दिया जाए तो हमारा इंटरनेट बनता है। यहाँ पर बहुत बड़े बड़े डिस्टेंसेज हैं यहाँ पर। तो लैन से बड़ा होता है मैन, मैन से बड़ा होता है वाइड एरिया network, सबसे बड़ा वही होता है। यहाँ पर वाइड एरिया network को कनेक्ट करने के लिए गेटवेज होते हैं, राउटर्स होते हैं, हम उनके बारे में बाद में बात करेंगे। यहाँ पर इंटरनेट जो है वाइड एरिया network से बना हुआ है। और जो मेट्रोपॉलिटन एरिया network होता है जिसके बारे में मैंने बात की थी, वो होता है लैन से बड़ा और वैन से छोटा। मतलब एक सिटी को या एक मेट्रोपॉलिटन एरिया को कवर करने के लिए हम मैन यूज़ करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं डायग्राम में कि पूरी एक सिटी है या बोल सकते हो एक टाउन है बहुत बड़ा सा, वहाँ पर बहुत सारे स्टेशंस लगे हुए हैं, टावर्स लगे हुए हैं, और वो सारे टावर्स हमको डेटा सेंड करते हैं, रिसीव करते हैं उसके थ्रू।
तो एक पूरा सिटी कनेक्टेड है एक ISP से या नंबर ऑफ ISP से। तो जो कनेक्शन एस्टेब्लिश होता है सिटी वगैरह में या बड़े बड़े स्टेशंस वगैरह में या बहुत जो हम स्टेट भी बोल सकते हैं उसे, तो उसको हम बोलेंगे मेट्रोपॉलिटन एरिया network. तो यहाँ हम रोकते हैं इंट्रोडक्शन टू नेटवर्क्स को। I hope आपको समझ में आया होगा अच्छे से कि नेटवर्क्स क्या होता है, कितने टाइप्स के नेटवर्क्स होते हैं, क्या क्या topologies होती हैं। जितने भी बेसिक से बेसिक चीज़ें थी मैंने बता दी हैं, जो कि सबको जानना ज़रूरी है या मेरे ख्याल से बहुत लोगों को पता भी होगा। बहुत ही बेसिक चीज़ थी और इस चीज़ को आपको जानना ज़रूरी है, अगर आपको नहीं भी लगता तो भी, क्योंकि आगे की वीडियोस के लिए ये चीज़ बार बार काम में आने वाली है कि नोट्स, होस्ट, ये सब topologies वगैरह बार बार हम यूज़ करेंगे। तो आज की वीडियो में तो बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा, आपको पता लग गया होगा इसका इंपॉर्टेंस। अगर आप networking में इंटरेस्टेड हैं तो आगे की वीडियोस को बिल्कुल मिस मत कीजिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली हैं और बहुत ही ज़्यादा डीप में मैं जाने वाला हूँ और एडवांस टॉपिक्स को मैं कवर करने वाला हूँ। तो आगे की वीडियोस देखते रहिएगा और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी वीडियोस आपको कोर्सेज वगैरह networking से, और पाइथन का कोर्स तो मेरा चल ही रहा है, ये भी चलता रहेगा, पाइथन भी चलता रहेगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर कर दें इस वीडियो को बाकी लोगों को ताकि इसको मदद मिल सके और मुझे मदद मिल सके, आपको मदद मिल सके, सबको मदद मिल सके। और लाइक कर देना प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आपको मेरी मेहनत अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना। तो आगे की वीडियोज़ के लिए भी देखते रहिए, सीखते रहिए और networking को ध्यान में रखिए। और गुड बाय।